बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि हमें ये फील कराते हैं कि उनकी लाइफ में जो कुछ भी हुआ है ना वो हमारी वजह से हुआ है और विक्टिम कार्ड प्ले करते हैं। स्पेशली हमारे रिलेशनशिप में जब बार बार हमारी गर्लफ्रेंड यही दिलाए कि भाई मेरी लाइफ में जो भी हुआ है ना तेरी वजह से सारा नुकसान हुआ है, तो हमें बहुत नेगेटिव और डिप्रेस्ड फील होता है। किस तरह के लोग हैं जिनकी victim mentality है और कैसे इनके रिलेशनशिप से बाहर आना है, मैं डिटेल में समझाऊंगी। नमस्कार, मैं हूं Dr. Neha Mehta, मैं Clinical Psychologist हूं और पिछले काफी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूं। मेरा क्लिनिक हिसार हरियाणा में है और आज मैं आपको बताऊंगी victim mentality के लोग जो कि प्रिटेंड ऐसा करेंगे उनकी लाइफ सब तबाह हो गई है, लेकिन एक्चुअली वो प्लानिंग और प्लॉटिंग कर रहे होते हैं। तो इस तरह की क्रिमिनल मेंटोलॉजीज को जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखेंगे और चैनल पर नए हैं तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो सबसे पहले बात करेंगे ये victim mentality होती क्या है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि काम खुद करते हैं लेकिन फिर आपको प्रिटेंड करेंगे कि यार मैं तो करना ही नहीं चाहता था, मैं तो बहुत हेल्पलेस हूँ, मेरे को तो कुछ समझ ही नहीं है, मेरे पास तो ऑप्शन ही नहीं बचा, तो मुझे इसके साथ गलत करना पड़ गया, मैं तुम्हारे साथ चीटिंग नहीं करना चाहती थी लेकिन यार उसने मुझे इतना बेबस कर दिया, इतना मजबूर कर दिया कि मैंने गलत काम किया। वो गलती भी खुद करेंगे, ब्लेम भी आपको करेंगे और मजा भी उठा लेंगे और प्लॉटिंग करते हैं। तो इस तरह के लोगों को हम victim mentality कहते हैं। इनको पहचानेंगे कैसे? सबसे पहली चीज है जो कि हमें समझनी है वो है ये हेल्पलेस फील कराते हैं। ये बोलते हैं मैं करना नहीं चाह रहा था, हो गया। जैसे मैं गेम में पैसा नहीं लगाना चाह रहा था लेकिन हो गया, मैं इसके साथ सेक्स परफॉर्म नहीं करना चाह रहा था लेकिन हो गया। हमेशा नेगेटिव रहेंगे, हमारी नेगेटिविटी को पकड़ने की कोशिश करेंगे, नेगेटिव विचारों को ज्यादा अपने सर के ऊपर लाएंगे, सेल्फ अब्यूज करते हैं, खुद को गाली देने लग जाएंगे, हाँ मेरी वजह से हुआ है, मैंने ही सब गलत किया, मैं ही पापी हूँ, तो खुद को अब्यूज करने लग जाएंगे। दुनिया को ब्लेम करते हैं, दुनिया ऐसी नहीं होती तो आज ऐसा होता, मेरे साथ उसने ऐसा नहीं किया होता, मेरे पिताजी ने मुझे बचपन में नहीं पीटा होता तो ऐसे होता है। ब्लेम करेंगे, नेगेटिविटी में रहेंगे, अपनी पास्ट में रहेंगे ज्यादा से ज्यादा और हमेशा यही प्रिटेंड करते रहेंगे कि यार मेरी लाइफ में तो बहुत प्रॉब्लम्स हैं, बहुत दुख हैं, ये है, लेकिन खुद की गलती नहीं एक्सेप्ट करेंगे। अगर अब मैं बोलूं कि इस तरह के लोगों को पहचानने के साथ साथ इनका डील कैसे करना है, बहुत सी ऐसी लड़कियां हैं जो कि आपके साथ ये इस तरह की पर्सनालिटी जरूर दिखाएंगी, तो आपको डीलिंग का सबसे पहला तरीका होगा कि आप उन्हें समझाएं कि भाई ये नेगेटिव तुम्हारा मेंटालिटी है, चीजें इतनी खराब नहीं है और ये सब आपने खुद किया है, किसी ने आपसे कराया नहीं है, हो गया है तो आप क्या ऑप्शंस हैं और उसे कैसे रिपेयर करना चाहिए वो समझाएं। दूसरा, आप इनको रियलिटी से बार बार अवगत कराते रहें कि रियलिटी ऐसी नहीं है, ये सब हमारे खुद के कंट्रोल में होता है, हमें इस पे हेल्प करनी है, तो रियलिटी से जरूर उनको अवगत कराते रहें। साथ साथ के लिए इनको थेरेपीज के लिए आप बोल सकते हैं कि डॉक्टर से कंसल्टेशन जरूर लो क्योंकि तुम बहुत ज्यादा नेगेटिव रहती हो और दुनिया को ब्लेम करती रहती हो। इनके साथ हमेशा अच्छा कम्युनिकेशन और क्लियर बाउंड्री सेट करें क्योंकि बार बार आपको ब्लेम करते हैं तो इनकी एक पर्सनालिटी हो जाती है कि हर चीज का ठेका आप पे फोड़ना। तो एक क्लियर बाउंड्री बनाएं और अपने आप को मेंटली डिप्रेस ना होने दें। बहुत से ऐसे क्रिमिनल्स हैं, नेगेटिव मेंटोलॉजीज के लोग हैं जो कि इस तरह की मेंटालिटी रखते हैं, जिसकी वजह से दूसरा पर्सन अपने साथ कुछ गलत कर लेता है। उसे लगता है शायद मैं ही ठीक नहीं हूँ, मेरी वजह से मेरी वाइफ ठीक नहीं रह रही, जबकि एक्चुअली उनकी मेंटालिटी नेगेटिव है और उसने आपको इतना ब्लेम कर दिया कि आपका खुद से ही विश्वास हट गया है। अगर आपको पता चलता है कि आपका पार्टनर ऐसा है तो खुद का कॉन्फिडेंस ना तोड़ें, उन्हें थेरेपीज कराएं और उनकी पर्सनालिटी को इम्प्रूव करें। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। बहुत जल्दी वीडियो लेकर आऊंगी, तब तक के लिए अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो उसे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। कंसल्टेशन बुक करने के लिए W W W dot Dr. Neha Mehta dot com.